सच्चा उब्देश प्रेकर आया हूँ जो आपको बहुत अच्छ लगेगी मुझे विश्वास है क्योंकि आप साहित प्रेमी हैं ये मुझे पता है तो चले शुरू करते हैं कहानी सच्चा उब्देश एक बार एक सादू भिक्षा मांगते हैं एक घर के सामने पहुचे घर से बाहरे एक महिला आया उसने सादू की जोले में भिक्षा डाली और बोली की महत्मा जी कोई उब्दी जी सादू ने कहा की आज नहीं कर लोंगा अगले दिन सादू खीर से उस महिला के घर पहुँचा और विक्षा मांगे उस दिन महिला ने खीर बनाई थी और खीर का कटोरा देकर बाहर आई सादू ने कमंडल आगे कर ले जब महिला खीर देने लगी तो उसने देखा कि कमंडल में कुड़ा बरा हुआ था यह देखकर वर रुक गई और सादू से बोली कि महात्मा जी आपका कमंडल तो घंदा है और इसमें बड़ा बड़ा हुआ है लाइए मुझे एक कमंडल दीजिए मैं अभी इसे साफ करके लाते हूँ फिर इसमें खीर डागा हुँए इस पर सादू बोले कि मेरा भी यही पर ट्या करना चाहिए तब भी सच्ची सुख और आनल की प्राप्ति होगी कहानी से हमें इसे ख्याने की है कि सच्चा बेस पाने के लिए पहले मन का सुख्य होना बहुत जरूरी है